रीढ़ की हड्डी एकांकी जगदीश चंद्र माथुर द्वारा रचित। माथुर जी इसमें बताना चाहते हैं कि समाज की सोच लड़कियों के प्रति कैसी है। तो हर व्यक्ति लड़कियों के प्रति अच्छी सोच नहीं रखता। कुछ लोग आज भी अपने लड़के की कमी को छुपाने के लिए उसके लिए कम पढ़ी लिखी लड़की लेना चाहते हैं, ताकि वो ऊँचे स्वर में कभी बात ना कर सके। तो इस एकांकी में ऐसा ही कुछ बताया गया है। राम स्वरूप जी नाम के एक व्यक्ति है, उनकी लड़की का नाम है उमा, उनकी पत्नी का नाम है प्रेमा। उमा को एक लड़का देखने के लिए आने वाला है, लेकिन उसके पिता राम स्वरूप ने उसके पिता को, यानी कि लड़के के पिता को यह झूठ बोला है कि उनकी लड़की सिर्फ मैट्रिक पास है, क्योंकि उन्हें पता है कि पढ़ी लिखी होने के कारण उसका रिश्ता हो नहीं पा रहा है और वह अपनी लड़की का रिश्ता एक अच्छे घर में करना चाहते हैं, जबकि वह लड़के और लड़की में कोई फ़र्क नहीं समझते, इसीलिए उन्होंने अपनी लड़की को पढ़ाया भी है। लेकिन समाज में फैली बुराइयों के कारण वो उससे लड़ नहीं पा रहे हैं और अपनी लड़की का रिश्ता एक अच्छे घर में करना चाहते हैं। तो गोपाल प्रसाद जी जो लड़के के पिता हैं, लड़के का नाम है शंकर, उनके घर आने वाले हैं और उसके लिए तरह तरह के पकवान बनाए जा रहे हैं। नौकर के साथ मिलकर तैयारियां की जा रही हैं। गोपाल प्रसाद जी और शंकर जी राम स्वरूप जी के घर आते हैं और बैठते हैं और उमा उनके स्वागत के लिए पान की एक तश्तरी यानी कि थाली हाथ में लेकर कमरे में दाखिल होती है। राम स्वरूप जी उमा को बैठने के लिए कहते हैं। उमा बैठ जाती है। उसके बाद गोपाल प्रसाद जी उमा से कई तरह के सवाल पूछते हैं। तुम्हें गाना गाना आता है, पेंटिंग आती है, तुम कितनी पढ़ी लिखी हो, इस तरह के सवाल पर सवाल पूछते हैं। तब उमा बिल्कुल चुप रहती है। उमा के चुप रहने पर राम स्वरूप जी उसकी तरफ इशारा करते हैं, लेकिन उमा बिल्कुल चुप रहती है। तब राम स्वरूप जी बोलते हैं कि कुछ शर्मा रही है। तो गोपाल प्रसाद जी जरा रूखे स्वर में बोलते हैं, राम स्वरूप जी आप चुप रहिए, जरा उमा को भी तो बोलने दो, मैं उसकी आवाज़ भी सुनना चाहता हूँ। गोपाल प्रसाद और शंकर आपस में यह भी बात करते हैं कि चाल ढाल भी ठीक है।
तब जब उमा कुछ नहीं बोलती और राम स्वरूप जी उसे बोलने के लिए कहते हैं और गोपाल प्रसाद जी जब रूखे स्वर में बोलते हैं तो उमा चुप नहीं रह पाती और वो बोल उठती है। वह कहती है, बाबूजी, क्या जवाब दूँ मैं? जब कुर्सी मेज बिकती है तब दुकानदार कुर्सी मेज से कुछ नहीं पूछता, सिर्फ़ खरीदार को दिखला देता है। पसंद आ गई तो अच्छा है, वरना कोई बात नहीं। राम स्वरूप चौंक कर खड़े हो जाते हैं, उमा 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 उमा। उमा तो बस अब शुरू हो गई। वह कहती है, जो महाशय मेरे खरीदार बनकर आए हैं, इनसे जरा पूछिए कि क्या लड़कियों के दिल नहीं होता, क्या उनके चोट नहीं लगती, क्या बेबस भेड़ बकरियाँ हैं जिन्हें कसाई अच्छी तरह देखभाल कर खरीदेगा। गोपाल प्रसाद जी ताव में आकर बोलते हैं, राम स्वरूप जी, क्या आपने हमारी इज़्ज़त उतारने के लिए अपने घर हमें बुलाया था? तब उमा कहती है, क्यों, हमारी कोई इज़्ज़त नहीं जो आप इतनी देर से नाप तोल कर रहे हैं? और ज़रा अपने इन साहबजादे से पूछिए कि अभी पिछली फरवरी में ये लड़कियों के हॉस्टल के इर्द गिर्द क्यों घूम रहे थे और वहाँ से कैसे भगाए गए थे। तब शंकर बोलता है, बाबूजी चलिए चलिए यहाँ से चलिए। गोपाल प्रसाद जी कहते हैं, इसका मतलब तुम पढ़ी लिखी हो जो कॉलेज की बातें कर रही हो? तो वो कहती है, हाँ मैं बीए पास हूँ, कोई पाप नहीं किया है मैंने, कोई चोरी नहीं की है और ना आपके पुत्र की तरह नाक झोंक करती हुई कायरता करती हूँ। मुझे अपनी इज़्ज़त अपने मान का ख्याल तो है, लेकिन इनसे पूछिए कि ये किस तरह नौकरानी के पैरों को पकड़कर अपना मुँह छिपाकर भागे थे। राम स्वरूप जी बोलते हैं, उमा उमा चुप रहो चुप रहो चुप रहो, लेकिन उमा चुप नहीं रहती। गोपाल प्रसाद जी कहते हैं, राम स्वरूप आपने मेरे साथ दगा किया है। आपने कहा था कि आपकी लड़की मैट्रिक पढ़ी है, लेकिन ये तो बीए पास है। ओहो, इतना बड़ा धोखा। अच्छा हुआ पहले पता चल गया, नहीं तो बाद में जाने क्या होता। इस तरह से कहते हुए वह घर से बाहर निकल जाते हैं। उमा बोलती है, हाँ हाँ जाइए जाइए ज़रूर जाइए, लेकिन घर जाकर ज़रा यह पता लगाइए कि आपके लाडले बेटे की रीढ़ की हड्डी भी है या नहीं, यानी कि बैकबोन बैकबोन। बाबू गोपाल प्रसाद के चेहरे पर बेबसी का गुस्सा है और उनके लड़के के रुलासापन। दोनों बाहर चले जाते हैं। बाबू राम स्वरूप कुर्सी पर धम से बैठ जाते हैं। उमा सहसा चुप हो जाती है। प्रेमा का घबराहट की हालत में आना और प्रेमा कहती है, उमा रो रही है। राम स्वरूप जी खड़े हो जाते हैं और उनका नौकर रतन आता है। बाबूजी बाबूजी मक्खन, बस ये कहते हुए पर्दा गिर जाता है।